नमस्कार, nagpur HULCHAL में आपका स्वागत है। तो आइए नजर डालते हैं Nagpur की विविध हलचल पर।
युवा सेना की ओर से मध्य Nagpur स्थित श्री छत्रपति शिवाजी महाराज पुतला गांधी गेट महाल में वरिष्ठ सामाजिक कार्यकर्ता और अनाथों की मां पद्मश्री सिंधुताई सपकाल को श्रद्धांजलि अर्पित की गई। माई की आत्मा को श्रद्धांजलि देने के लिए दो मिनट का मौन रखा गया। इस अवसर पर युवा सेना जिला युवा अधिकारी विक्रम राठौड़, जिला समन्वयक संदीप रियाल, विधानसभा संयोजक शांतनु शिर्के, उप विधानसभा संयोजक कौशिक येलने, विधानसभा समन्वयक नीलेश निनावे, शिवसेना उपमंडल प्रमुख शंकर वानखेड़े, हर्षल दर्देमल, सोनू गडेकर, मनीष गुमगांवकर, शाखा प्रमुख आयुष मोक्से, शाखा प्रमुख चेतन उइके आदि शिवसैनिक एवं युवा सैनिक उपस्थित थे। शहर में कोरोना मरीजों की बढ़ती संख्या के मद्देनजर Nagpur महानगर पालिका का स्वास्थ्य विभाग अब कोरोना की चेन तोड़ने के लिए सुपर स्प्रेडर्स पर फोकस कर रहा है। स्वास्थ्य विभाग की टीम ने शहर के बाजारों, ट्रैफिक लेन, पार्कों, दुकानों, मंगल कार्यालयों, निजी कार्यालयों में कार्यरत तीन हजार से अधिक सुपर स्प्रेडर्स का कोरोना टेस्ट किया। यह अभियान मनपा के सभी दस जोन में चलाया गया। मनपा आयुक्त राधाकृष्णन बी के मार्गदर्शन में तथा अपर आयुक्त दीपक कुमार मीना के नेतृत्व में स्वास्थ्य विभाग की टीमों द्वारा यह अभियान चलाया जा रहा है। मनपा क्षेत्र में पिछले कुछ दिनों से कोरोना मरीजों की संख्या में बढ़ोतरी हो रही है। शहर के विभिन्न स्थानों पर काम करने वाले, बाजार में घूमने वाले नागरिकों में कोई लक्षण नहीं दिखता है, लेकिन वे कई लोगों के संपर्क में आते हैं, इसलिए वे कोरोना संक्रमण के दृष्टिकोण से सुपर स्प्रेडर बनते जा रहे हैं। शनिवार को इंदिरा चौक से कमाल चौक तक नागरिकों का आरटीपीसीआर परीक्षण किया गया। स्वास्थ्य विभाग की टीम द्वारा कलमना मार्केट, गोंडवाना क्लब, धरमपेठ, पांचपावली, गांधीबाग, महल, सक्करदरा थाना क्षेत्र सहित शहर के कई भीड़ वाले क्षेत्रों में नागरिकों का कोरोना टेस्ट किया गया। राज्य सरकार से मिले आदेशों के उपरांत जिलाधिकारी आर विमला ने जिले में बढ़ती कोरोना मरीजों की संख्या को देखते हुए कोरोना की श्रृंखला तोड़ने के उद्देश्य से जिले में रात ग्यारह बजे से सुबह पाँच बजे तक रात्रिकालीन सख्त कर्फ्यू यानी संचारबंदी लागू करने का आदेश दिया है। इस प्रकार सुबह ग्यारह बजे से शाम के पाँच बजे तक पाँच से ज्यादा लोगों के जमावड़े को प्रतिबंधित कर दिया गया है। लगातार Nagpur जिले में इस सप्ताह में ही एक्टिव केसेस की संख्या तीन दिनों में ढाई हजार के पार पहुंच गई है। रविवार को आठ सौ बत्तीस नए कोरोना पॉजिटिव मामले सामने आए हैं, जो इस माह में अब तक का सर्वाधिक आंकड़ा है। जिलाधिकारी द्वारा जारी आदेशों के तहत जो नए प्रतिबंध लगाए गए हैं वे इसी प्रकार के हैं। रात ग्यारह बजे से सुबह पाँच बजे तक जिले में पूरी तरह संचारबंदी लागू होगी। दिन में ग्यारह बजे से शाम के पाँच बजे तक जमावबंदी लागू की गई है। इस नियम के अनुसार एक जगह पर पाँच से ज्यादा लोग एकत्रित नहीं हो सकेंगे। केवल अत्यावश्यक सेवा ही रात के समय शुरू रहेंगी। नाट्यगृह व सिनेमागृहों को उनकी आसन क्षमता के अनुसार केवल पचास प्रतिशत दर्शकों की उपस्थिति में शुरू रहने की अनुमति है।
गत 23 दिसंबर को दोपहर डेढ़ बजे के आसपास अचानक लगी आग से ईसासनी निवासी नामदेवराव खोड़े और युवराज दबाने का मकान और सारा सामान जलकर खाक हो गया था। परिणाम स्वरूप दोनों परिवार बेघर हो गए हैं। विधायक समीर मेघे को इसकी सूचना दी गई थी, किंतु उस समय वे कोरोना पॉजिटिव होने के कारण वे क्वारंटाइन में थे। इससे बाहर आते ही उन्होंने पीड़ित परिवारों से भेंट कर हुए नुकसान की जानकारी ली और उन्हें आर्थिक मदद दी। इस अवसर पर विधायक मेघे के साथ पंचायत समिति सदस्य अर्चना गिरी, पंचायत समिति सदस्य लीलाधर पटले, पूर्व जिला परिषद सदस्य अंबादास उके, पूर्व पंचायत सदस्य सुरेश कालबांडे, जीपी शर्मा आदि उपस्थित थे। जेसीआई nagpur मेट्रो की ओर से साई मंदिर के पास जरूरतमंदों में गर्म कपड़े और कंबल वितरित किए गए। अध्यक्ष जेसी निताली टैगड़े, सचिव लकीशा कुंदन, उपाध्यक्ष जेसी प्रशांत निनावे, निदेशक JC Rajendra Adyalkar, JC Kirti Bhelkar, JC Vani, JC Rajashree, संस्थापक अध्यक्ष आनंद शर्मा इस आयोजन में सहभागी हुए। संस्था द्वारा ठंड के मौसम में जरूरतमंदों के लिए इस तरह की पहल हर साल की जाती है। संस्था की ओर से और भी कोई सामाजिक, धार्मिक कार्यक्रम एवं गतिविधियां जारी है। राम नाम के दोनों अक्षर मधुर और मनोहर है, जो वर्णमाला रूपी शरीर के नेत्र है तथा स्मरण करने में सबके लिए सुलभ और सुख देने वाले हैं, जो इस लोक में लाभ और परलोक में निर्वाह करते हैं। उक्त आशय के उद्गार मानकापुर में जारी संगीत में श्री राम कथा में चित्रकूट धाम निवासी राजन महाराज ने भक्तों से कहे। श्री राम कथा का आयोजन अखंड भारत विचार मंच की ओर से किया जा रहा है। राजन महाराज ने आगे कहा कि यह दोनों अक्षर नर नारायण के समान सुंदर भाई है। यह जगत का पालन और विशेष रूप से भक्तों की रक्षा करने वाले हैं। यह भक्ति रूपिणी सुंदर स्त्री के कानों के सुंदर आभूषण है और जगत के हित के लिए निर्मल चंद्रमा और सूर्य है। उन्होंने आगे कहा कि समझने में दोनों एक ही है, किंतु दोनों में परस्पर स्वामी और सेवक की प्रीति है। श्री मारुति देवस्थान ट्रस्ट जयताला द्वारा वोकार्ट हॉस्पिटल व स्वामी समर्थ नेत्रालय nagpur के संयुक्त तत्वाधान में निःशुल्क भव्य स्वास्थ्य व नेत्र चिकित्सा शिविर जयताला परिसर में श्री मारुति मंदिर में आयोजित किया गया। स्वास्थ्य शिविर का उद्घाटन श्री मारुति मंदिर के अध्यक्ष पूर्व राज्य मंत्री विनोद गुर्दे पाटिल के हस्ते दीप प्रज्वलन कर किया गया। इस शिविर में स्वास्थ्य व नेत्र चिकित्सा जांच शिविर को वोकार्ट हॉस्पिटल के डॉक्टर दिनेश पडोले, डॉक्टर लोकेंद्र मिश्रा व डॉक्टर शीतल शाहू और श्री स्वामी समर्थ नेत्रालय के डॉक्टर मोहन खराबे उपस्थित थे। इस शिविर में उद्घाटक विनोद गुर्दे पाटिल ने जयताला परिसर के सभी लोगों को अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखने तथा इस शिविर में अपने स्वास्थ्य की जांच करके लाभ लेने की अपील की। डॉक्टर मोहन खराबे ने आंखों का महत्व बताया और आंखों की कैसी देखभाल की जाए इसके बारे में मार्गदर्शन किया। इस स्वास्थ्य शिविर का संचालन श्री मारुति देवस्थान जयताला के कोषाध्यक्ष हंसराज वंगर ने किया तथा उन्होंने सभी उपस्थित मान्यवरों का आभार माना।
देवस्थान ट्रस्ट व्यवस्थापन मंडल तथा परिसर के सभी नागरिकों ने अथक परिश्रम करके शिविर को सफल बनाया। इस शिविर का लाभ तकरीबन 1000 महिला, पुरुष एवं बच्चों ने लिया। हलबा एल्गार महामोर्चा के परचम तले एवं जगदीश खापेकर के नेतृत्व में संगठन के सदस्यों का अनिश्चितकालीन अनशन चल रहा था। कोरोना के बढ़ते प्रकोप को ध्यान में रखते हुए सहायक पुलिस आयुक्त संदेश खांडेकर ने उपोषण छोड़ने की विनती की, लेकिन हलबा एल्गार महामोर्चा कोर कमेटी के पदाधिकारी जिलाधिकारी से मुलाकात करवाने की मांग समेत मुख्य मांगों पर अड़े रहे। हलबा एल्गार महामोर्चा की कोर कमेटी की जिद को मद्देनजर रखते हुए खांडेकर ने कलेक्टर से मुलाकात करवाने का आश्वासन दिया। इस आश्वासन के तहत कलेक्टर से मुलाकात हुई। कोर कमेटी ने अपनी मांगे जिलाधिकारी के समक्ष रखी और सकारात्मक चर्चा की गई। कलेक्टर से चर्चा होने के बाद सकारात्मक निर्णय लिया जाएगा, ऐसा आश्वासन दिया गया था। कलेक्टर की बात पर हलबा एल्गार महामोर्चा की कोर कमेटी ने अनशन स्थगित करने का निर्णय लिया। संपूर्ण भारत देश में कोरोना की बढ़ती हुई मरीजों की संख्या के मद्देनजर यह निश्चितकालीन अनशन स्थगित कर दिया गया। यदि भविष्य में आदिवासी हलबा समाज की समस्याओं का निराकरण नहीं हुआ तो फिर से तीव्र आंदोलन किया जाएगा। यह चेतावनी हलबा एल्गार महामोर्चा के नेतृत्व कर रहे जगदीश खापेकर ने दी। धर्मरक्षा के लिए अपना सर्वस्व कुर्बान करने वाले दशमेश पातशाह श्री गुरु गोबिंद सिंह जी के 355वें प्रकाश पर्व के अवसर पर जरीपटका स्थित श्री कलगीधर सत्संग मंडल के तत्वाधान में आयोजित धार्मिक अनुष्ठान इच्छा पुरुष प्रभु सिमरन प्रार्थना के समापन पर गुरबानी कीर्तन समागम ऑनलाइन आयोजित किया गया। मंडल संयोजक एडवोकेट माधवदास ममतानी के अनुसार श्री जपुजी साहिब, गुरबानी गायन, शब्द कीर्तन प्रवचन आदि धार्मिक अनुष्ठान का समापन भोग साहिब के साथ हुआ। इस पूरे कार्यक्रम का सीधा प्रसारण श्री कलगीधर सत्संग मंडल के YouTube चैनल व फेसबुक पेज पर किया गया। ऑनलाइन प्रवचन में एडवोकेट माधवदास ममतानी ने श्रद्धालुओं को श्री गुरु गोबिंद सिंह द्वारा रचित दसम ग्रंथ बाणी को अपनी सुमधुर वाणी में प्रस्तुत करते हुए बताया कि गुरुजी ने उपदेश दिया है कि हिंदू तुर्क को राफजी इमाम साफी मानस की जात सबे एके पहचानबे, अर्थात हिंदू, मुसलमान, शिया, सुन्नी, बौद्ध, क्रिश्चियन तथा सभी जाति के मानव एक ही है, इन्हें अलग अलग न समझे। आज 18 प्लस और 45 प्लस आयु वर्ग के सभी नागरिकों का कोविशील्ड का टीकाकरण नागपुर महानगर पालिका के साथ साथ सरकारी केंद्रों पर होगा। टीकाकरण का समय शाम के पाँच बजे तक होगा। टीकाकरण के लिए ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों पद्धतियों से पंजीकरण किया जा सकता है।
इसी तरह ड्राइव इन वैक्सीनेशन केंद्रों पर भी 18 वर्ष और 45 वर्ष से अधिक आयु के सभी नागरिकों को कोविशील्ड के जरिए टीकाकरण किया जाएगा। यह जानकारी चिकित्सा स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर संजय चिलकर ने दी। इसी तरह 18 प्लस और 45 प्लस आयु वर्ग के नागरिकों के लिए कोवैक्सीन का पहला और दूसरा dose medical college doctor Baba Saheb Ambedkar अस्पताल कामटी रोड व स्वर्गीय प्रभाकर दत्त के मनपा महाल रोग निदान केंद्र एम्स आइसोलेशन अस्पताल इमामबाड़ा, इंदिरा गांधी अस्पताल गांधीनगर, मनपा स्त्री अस्पताल पांचपावली और प्रगति हॉल दिघोरी में उपलब्ध है। हाल ही में मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे द्वारा मुंबई व ठाणे के 500 वर्ग फुट तक के घरों का संपत्ति कर पूरी तरह से माफ करने की घोषणा की गई है, जिसका लाभ मुंबई ठाणे के करीब 16 लाख लोगों को मिलेगा। इस संदर्भ में विदर्भ टैक्स पेयर्स एसोसिएशन ने मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे, उप मुख्यमंत्री अजित पवार व राजस्व मंत्री बाला साहेब थोरात को ज्ञापन प्रेषित कर राज्य सरकार के कदम की सराहना की है और मुंबई की तर्ज पर संपूर्ण महाराष्ट्र में 500 वर्ग फुट तक के घरों का संपत्ति कर माफ करने की मांग की है। वीटीए के अध्यक्ष श्रवण कुमार मालू ने कहा कि मुख्यमंत्री द्वारा मुंबई में 500 वर्ग फुट तक के घरों का संपत्ति कर माफ करने की घोषणा निश्चित रूप से एक सराहनीय कदम है तथा इससे राज्य की राजधानी में महामारी के ऐसे बुरे समय से गुजर रहे नागरिकों को काफी राहत मिलेगी। वीटीए के सचिव तेजिंदर सिंह रेणु ने कहा कि महाराष्ट्र का अर्थ केवल मुंबई नहीं है तथा हमारे पास संबंधित महानगर पालिकाओं द्वारा संचालित कई शहर व गांव है। ऐसे में यह लाभ महाराष्ट्र के सभी शहरों व गांवों को समान रूप से मिलना चाहिए। महात्मा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हिंदी विश्वविद्यालय में भारतीय सांस्कृतिक संबंध परिषद के अध्यक्ष तथा राज्यसभा सदस्य डॉक्टर विनय सहस्त्रबुद्धे ने दीक्षांत उद्बोधन में कहा कि हिंदी हमें प्रेम, स्नेह, करुणा और ममता सिखाती है। ये परिवार एवं समाज को एक ही कड़ी में बांध कर रखते हुए आगे बढ़ने की प्रेरणा देती है। इस दृष्टि से देखें तो हिंदी सिर्फ एक भाषा ही नहीं बल्कि संपूर्ण संस्कृति है। डॉक्टर सहस्त्रबुद्धे ने विश्वविद्यालय के पंचम दीक्षांत महोत्सव में बतौर मुख्य अतिथि संबोधित करते हुए कहा कि अपने स्थापन कला से ही इस विश्वविद्यालय ने महात्मा गांधी के सर्वजन हिताय व सर्वजन सुखाय के सपने को साकार किया है। उन्होंने कहा कि इस विश्वविद्यालय के नाम में गांधी, हिंदी और अंतर्राष्ट्रीय तीन ऐसे शब्द हैं जो इसकी कार्यशैली, दर्शन और सिद्धांत को दर्शाते हैं। छात्रों को संबोधित करते हुए उन्होंने कहा कि यह अच्छी बात है कि हम विभिन्न भाषाओं को सीखें, परंतु हमें अपनी मातृभाषा से अधिक लगाव होना चाहिए। उन्होंने कहा कि भारत जैसे देश में संस्कृति और शिक्षा दो अविभाज्य मानदंड है और ये एक दूसरे के पूरक है। किसी भी देश की शिक्षा पद्धति को समाज के सांस्कृतिक अवलोकन से ही मार्गदर्शन प्राप्त होता है।
उत्तर Nagpur के कुंदनलाल गुप्ता नगर में पिछले एक साल से गलियों में गटर चोक होने की वजह से गटर, गटर का गंदा पानी दिन रात घरों के आंगन में बहता रहता है। गटर लाइन काफी वर्ष पुरानी होने की वजह से कई जगह पर चोक हो चुकी है, जिसकी ठीक तरह से निकासी नहीं हो रही है। इस बारे में स्थानीय नगर सेवक और प्रशासनिक अधिकारियों को बार-बार ज्ञापन सौंपने पर भी कोई असर नहीं हो रहा है। इस गंदगी की वजह से परिसर के बच्चे बार-बार बीमार पड़ जाते हैं। ऐसे में नई गटर लाइन डालना या पुरानी लाइन का मरम्मत करना बेहद जरूरी हो गया है। नगर सेवक की यह अनदेखी किसी की जान पर बना सकती है। उन्हें सिर्फ चुनाव के वक्त ही जनता का दर्द नजर आता है। फिलहाल कोरोना जैसी महामारी का खतरा मंडरा रहा है। ऐसी परिस्थिति में इस तरह की गंदगी से डेंगू और मलेरिया जैसी बीमारियां लोगों को अपनी चपेट में लेने के लिए तैयार है। क्या प्रशासन जनता के बीमार होने का और ऐसी खतरनाक बीमारी से लोगों की मौत होने का इंतजार कर रही है? स्थानीय नागरिकों के मन में यह सवाल उठ रहा है। Nagpur महानगर पालिका ने शनिवार को 10 जोन में स्वच्छता जागरूकता रैली का आयोजन किया। रैली में मनपा कर्मचारियों के साथ साथ विविध स्वयंसेवक संस्थाओं के कार्यकर्ता तथा पदाधिकारीगण भी शामिल हुए। रैली का नागरिकों ने भी भरपूर समर्थन किया। इस रैली के दौरान गुजरने वाले नागरिकों से कचरा हटाया गया। महापौर दयाशंकर तिवारी, मनपा आयुक्त राधाकृष्णन बी, स्मार्ट सिटी के मुख्य कार्यपालन अधिकारी एवं स्वच्छता सर्वेक्षण नियंत्रण समिति के प्रमुख भुवनेश्वरी एस, अपर आयुक्त राम जोशी के मार्गदर्शन में शनिवार को मनपा के सभी 10 जोन में रैली का आयोजन किया गया। लक्ष्मीनगर जोन में सहायक आयुक्त गणेश राठौर के नेतृत्व में धंतोली गार्डन से जागरूकता रैली निकाली गई। रैली के माध्यम से धंतोली जोन में जागरूकता पैदा की गई और सड़कों से प्लास्टिक कचरा उठाया गया। धर्मपेट जोन में सहायक आयुक्त प्रकाश वराड़े के नेतृत्व में कॉफी हाउस चौक से जागरूकता रैली का आयोजन किया गया। रैली शिवाजीनगर, रामनगर, रविनगर रोड और गोकुलपेट मार्केट रोड तक निकला गया। रैली में जोनल अधिकारी दीनदयाल टेम्बेकर, जोन के सभी स्वच्छता निरीक्षक और ग्रीन विजिल फाउंडेशन के प्रमुख कौस्तुभ चटर्जी, सुरभि जायसवाल, मेहुल कोसुरकर, श्रिया जोगे सहित संगठन के 20 सदस्यों ने भाग लिया। Nagpur महानगर पालिका की उपद्रव खोजी दल ने पांचपावली पुलिस के सहयोग से प्लास्टिक पतंगों के खिलाफ एक बड़ा अभियान चलाया और शुक्रवार रात को बंगाली पंजाब रेलवे क्रॉसिंग के पीछे 8100 पतंगों को जब्त किया। नियमों का उल्लंघन करने वालों से दस हजार रुपए का जुर्माना वसूल किया गया। जब्त की गई पतंगों की कीमत सत्यासी हजार रुपए है। मुखबिरों के माध्यम से खुफिया जानकारी मिली कि पांचपावली स्टेशन के अंतर्गत आशीनगर जोन में बंगाली पंजाब रेलवे क्रॉसिंग के पीछे मोहम्मद खान के घर पर प्रतिबंधित प्लास्टिक पतंगों का अवैध भंडार है। इसके बाद एनडीएस टीम और पांचपावली पुलिस ने संयुक्त रूप से यह कार्रवाई की। आशीनगर जोन एनडीएस प्रमुख सोनो ने और उनके दल ने मोहम्मद खान के घर से करीब सत्यासी हजार रुपए की 8100 प्लास्टिक पतंगे जब्त की।
चूंकि यह मोहम्मद खान का यह दूसरा आपराधिक मामला था, इसलिए उससे महाराष्ट्र प्लास्टिक बैग अधिनियम 2006 और Maharashtra degradable and non degradable waste act 2006 के तहत दस हजार रुपये का जुर्माना वसूल किया गया। उत्तराखंड के समाज कल्याण मंत्री स्वामी यतेश्वरानंद ने येरखेड़ा में महिला बचत गट द्वारा बनाई गई वस्तुओं की सराहना की। विभिन्न कला वस्तुओं में ड्राई फ्रूट बॉक्स, चौरंग पाट, कलश, सिंदूरवानी, पानपुड़ा बनाया गया और हरिद्वार में आयोजित प्रदर्शनी में प्रदर्शित किया गया। उत्तराखंड के समाज कल्याण एवं विकास मंत्री स्वामी यतेश्वरानंद ने हरिद्वार में विभिन्न स्टॉल का दौरा कर निरीक्षण किया। स्टॉल संचालकों से संपर्क कर और उनके द्वारा बनाई गई विभिन्न वस्तुओं के बारे में जानकारी प्राप्त की और उत्तराखंड में प्रदर्शित वस्तुओं का एक स्टॉल लगाने की भी पेशकश की। स्वप्नपूर्ति महिला बचत समूह की अध्यक्षा प्रभा धनराज पांडे ने मंत्री की सराहना पर विचार व्यक्त करते हुए कहा कि उनका उद्देश्य क्षेत्र में महिलाओं के लिए कुटीर उद्योग स्थापित करके महिलाओं को रोजगार के अवसर प्रदान करना है और वह इस दिशा में और भी बड़े पैमाने पर कार्य करने का प्रयास कर रही है। सेठ केसरीमल पोरवाल जूनियर कॉलेज में 15 से 18 वर्ष आयु वर्ग के बच्चों का टीकाकरण अभियान संपन्न हुआ। जूनियर कॉलेज में 5 से 8 जनवरी के दौरान विज्ञान, कला व वाणिज्य शाखा के कुल 1000 विद्यार्थियों को टीका लगाया गया। इस अवसर पर कामठी तालुका चिकित्सा अधिकारी डॉक्टर संजय माने, चिकित्सा अधिकारी डॉक्टर शबनम खानूनी, डॉक्टर रवि डेकाटे, स्वाति भवसागर, सुषमा दीवानजी, आनंद राउत, अमन घोड़ेसवार, मनोज नारनवरे, कुंदा पिपलेवार, कांचन तांबे एवं पोरवाल कॉलेज के principal doctor Mahendra Bagde, junior college के vice principal professor Sunita Bhowmik, professor doctor Indrajit Basu, पर्यवेक्षक professor doctor Sudhir Agarwal, doctor Vishwanath Vanjari, professor Narendra Mendhe, doctor Neeta Wankhede, professor Vinod Bhatt सहित कॉलेज के प्राध्यापक एवं कर्मचारीगण उपस्थित थे। शिविर के सफलतार्थ सभी सहयोगियों का मान्यवरों ने आभार माना। प्रिंसिपल और पोरवाल कॉलेज एल्यूमिनी एसोसिएशन के अध्यक्ष डॉक्टर महेंद्र बागड़े एवं सचिव प्रोफेसर डॉक्टर इंद्रजीत बसु की भी विशेष भूमिका रही। हाल ही में महाराष्ट्र विद्यालय खापरखेड़ा वेकोली नागपुर क्षेत्र के अंतर्गत जनजागृति शिविर का आयोजन किया गया। इस अवसर पर कार्यक्रम के अध्यक्ष महाराष्ट्र विद्यालय के प्राचार्य लक्ष्मण राठौर एवं प्रमुख अतिथि के तौर पर वेकोली नागपुर क्षेत्र के महाप्रबंधक आभास चंद्र सिंह, जी सीतारमन, के पी सिंह, अजय उपाध्याय, पंकज सिंह, विविध स्वयं सहायता ग्रुप के प्रतिनिधिगण उपस्थित थे।
वेकोली क्षेत्र के महाप्रबंधक आभास चंद्र सिंह ने विद्यार्थियों का मार्गदर्शन किया। उसी प्रकार वेकोली के सीएसआर फंड से महाराष्ट्र विद्यालय में विद्यार्थियों के लिए पीने के पानी का आरओ फिल्टर प्लांट व अन्य उपकरणों का प्रबंध कराने का आश्वासन दिया गया। इस कार्यक्रम का मुख्य आकर्षण मोक्षा भोंडे और उनकी टीम द्वारा देशभक्ति गीत पर नृत्य रहा। उसी प्रकार कोरोना से हुई जीवहानि, क्षेत्र के नागरिकों में भय को दर्शाने वाली अंधार नामक नाटक प्रदर्शित कर विद्यार्थियों ने जनजागृति की। इस नाटक में विद्यालय के खेल शिक्षक धैर्यशील सुटे व कलाकार साहिल राउत, नंदिनी राउत आदि का समावेश रहा। कार्यक्रम का प्रास्ताविक भाषण उपप्राचार्य सी आर लिखाड़ ने दिया। मंच संचालन कोकिला खोदनकर ने किया एवं आभार प्रदर्शन प्रमुख इखे ने माना। कार्यक्रम को सफल बनाने के लिए विद्यार्थी, शिक्षक एवं नॉन टीचिंग स्टाफ ने सहयोग किया। सामाजिक प्रतिबद्धता के रूप में डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर सामाजिक मंच हमेशा सामाजिक कार्यों में सबसे आगे रहता है। हर साल की तरह इस साल भी डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर सामाजिक मंच द्वारा दिनदर्शिका 2022 का प्रकाशन किया गया, जिसका विमोचन डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर सामाजिक मंच के संस्थापक अध्यक्ष और नागपुर जिले के पालक मंत्री डॉक्टर नितिन राउत ने बेजनबाग स्थित जनसंपर्क कार्यालय में किया। इस अवसर पर डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर सामाजिक मंच के महाराष्ट्र राज्य कार्यकारी अध्यक्ष राजेश लाड़े के साथ साथ मंच के अकोला जिलाध्यक्ष उज्जवल अंभोर, वाशिम जिलाध्यक्ष मधुकर जुमड़े, सुधाकर सिरसाट, सिद्धार्थ सावंत आदि पदाधिकारीगण उपस्थित थे। कोराडी रोड स्थित मॉडर्न स्कूल के प्रांगण में जिंगल बेल्स किंडरगार्टन में हुई रोलर स्केटिंग प्रतियोगिता में बच्चों ने अपनी प्रतिभा दिखाई। Speed sporting association Verna enterprises skating द्वारा प्रतियोगिता का आयोजन किया गया। इस प्रतियोगिता में आठ वर्ष से दस वर्ष आयु वर्ग में सिद्धेश कहार ने प्रथम स्थान हासिल कर गोल्ड मेडल जीता। मुख्य अतिथि पूर्व महापौर संदीप जाधव, उपेंद्र वर्मा, संजय तालेकर तथा अन्य अतिथियों ने सभी विजेताओं का सत्कार किया। हुसैन राजा, सोनल शेट्टी, नोहल वाघ, सिद्धार्थ पाठक, पृथ्वीराज बाग, दक्ष सावंत, शिवन्या धारीवाल, अगस्त्य अतकरी, जुनेरा फातिमा, हिमांशु पांतावने आदि खिलाड़ियों ने पुरस्कार जीते। आयोजकों की ओर से स्पीड स्केटिंग के शैलेश ढोबले, नितिन कठोते का पुष्पगच्छ देकर स्वागत किया गया।
तो नागपुर हलचल में आज इतना ही। आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKBNews. नमस्कार।